डोस्तों जिस मैच का IPL जो start हो गया उस से पहले ही मैच की बाते हो रही थी आज का जो दूसरा मैच है मुंबई इंडियन्स और गुज्रा टाइटनस के बीच में इस मैच के इंताव तब से हो रहा है जब Gugerah Titans की कफ्तानी से हटके उन्हों की Mumbai Indians की कफ्तानी समाली है हार्धिक पांडिया और Rohi शर्मा को कफ्तानी सटा दिया Mumbai Indians की मेनज्मेंट ने तो तब से बाते हो रहे कब होगे का दोगा Mumbai Indians की मैच तो वो आज का दिन है आज जो दूसरा मैच है तो वह मैच बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि दो तरफे से आप देख सकते हो क्योंकि एक तो यह कि मुंबाइ इन जब उत्रहेगी मैदान में तो कितने सालों के बाद कप्तान रोहिश शर्मा तो होंगे लेकिन ऐसा प्लेयर खेलेंगे ऐसा कैप प्लेयर हैं और उनको कप्तानी सौपिया तो शुमन गिल के पर भी प्रेशर होगा लेकिन यह उनके लिए एक अच्छा मौका है इससे निकलने का क्यों आगे चलके ना अगर भारते टीम की कोई कप्तानी का दावेदार है तो शुमन गिल है एक क्यों तीनों फॉरमेंड मे में वह उनके नहीं है कि उनको आगे चलके भारते टीम का कप्तान बनाया जाए तो बहुत चीज़ें लेकिन में यह है जब हर्दिक पांडिया उत्हेंगे मैदान में टॉस करने के लिए या फिर कभी भी बैटिंग बॉलिंग या फिर कुछ भी करेंगे तो फिर रोही शर होती रहेगी लेकिन यह जो आज का दूसरा मैच है नहीं बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि गुजरा टाइटन्स भी एक सीजन की सबसे टॉप टीम माने जाती है मुंबे इंडियंस तो होती है मुंबे शर्मा ने अपनी कपतानी में पांच बार दूसली ल coronavirus घृजटन के लिए बत हो बाति थी तो आज के मैच में जब सामना तो इख इंडी कि होता है क्या होता है क्या हुआ नहीं हो तो दोस्तों आपकी वीडियें कॉन्सियसबाल डाल के कॉमेंट करके जरूरत बताएँ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दें